So hello guys, welcome to 10 ki Padhai। तो इस वीडियो में हम करने वाले हैं क्लास टेन का चैप्टर नंबर टेन सर्कल की एक्सरसाइज टेन पॉइंट टू का क्वेश्चन नंबर एट। तो क्वेश्चन नंबर एट क्या है? A quadrilateral ABCD is drawn to circumscribe a circle, prove that AB plus CD plus equal to AD plus BC। तो देखो ये डायग्राम है, ये डायग्राम थोड़ा मुश्किल है कॉपी में बनाना, तो मैं आपको इसकी मदद से आपको समझाता रहूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस डायग्राम की फोटो चिपका दूंगा, तो उसको आप देखते रहना, ठीक है। तो सबसे पहले हम गिवन लिखेंगे। गिवन है A B equal A B C D is a quadrilateral which circumscribe circumscribe the circle. ये फोकस हो गया है। अब हमें प्रूफ क्या करना है, टू प्रूफ करना है हमें। ए बी जो है वो सी डी को प्लस करेंगे तो A D plus B C बन जाएगा। अब सॉल्यूशन में देखते हैं, ठीक है। सॉल्यूशन हम करेंगे A D plus B C, ठीक है। सॉल्यूशन में सबसे पहले लिखेंगे the ten the length of two tangent drawn from an external point are equal, ठीक है। कोई भी दो टेंजेंट अगर एक ही पॉइंट से खींची जाती है तो दोनों टेंजेंट का जो लेंथ होता है वो बिल्कुल सेम होता है। अब देखो आप डायग्राम को देखते रहना, डायग्राम मैं भी देखते रहता हूँ बुक में, ठीक है। देखो अगर मैं A S plus equal to A P करूँ तो क्या बिल्कुल ठीक है, क्योंकि ए से ही दोनों टेंजेंट ओरिजिनेट हो रही है, मतलब कि एक कॉमन पॉइंट है ए, तो वहां से जितनी भी दो रेज निकल रही है, मतलब दो टेंजेंट निकल रही है, तो उनका जो लेंथ होगी वो सेम होगी। तो ए एस और ए पी बराबर है, फर्स्ट इक्वेशन। अब बी पी और बी क्यू भी बराबर होंगे, क्योंकि बी से ही दोनों टेंजेंट निकल रही है तो वो भी बराबर होंगे। अब देखो मैंने ए पी और सॉरी ए एस और बी पी, सॉरी यहाँ पे ना आपको थोड़ा सा मैंने ये गलत कर दिया, यहाँ पे यही आपको ख्याल रखना है कि अगर यहाँ पे ए पी लिया है तो यहाँ पे ना बी पी आएगा और यहाँ बी क्यू आएगा, ठीक है। अब ये क्यों कर रहा हूँ, देखो अगर मैं ए पी और बी पी को जोड़ूंगा तो हमारा ए बी बन जाएगा, बनेगा ना, और हमें ए बी लाना है प्रूफ करने में, तो अभी आपको थोड़ी देर बाद पता लगेगा। देखो अब ए बी बन गया, अब आप लिखना बी क्यू के साथ मैं क्या जोड़ूं कि कुछ बन जाए, तो बी क्यू के साथ मैं सी क्यू जोड़ूंगा और सी बी हमारा यहाँ पे आ जाएगा। अब मैंने सी क्यू और सी बी कैसे लिख दिया, क्योंकि दोनों टेंजेंट सी से निकलने तो उनकी भी लेंथ इक्वल होगी। अब यहाँ पे सी क्यू आ रहा है और बी क्यू आ रहा है, तो ये बी सी बना देंगे और बी सी भी मेरे को लाना है, ठीक है। अब देखो सी सी आर है, सी आर में मैं डी आर प्लस कर दूंगा तो वो बन जाएगा ना, और यहाँ डी एस, तो ये फोर्थ इक्वेशन। अब देखो अब क्या करेंगे, adding अब देखो जितने भी इस त, इस तरफ के हैं ना उनको एक साथ जोड़ दो, A S plus B Q plus C Q plus D S और A P plus B P plus C R plus D R. इधर के एक साथ जोड़ दिए, इधर के एक साथ जोड़ दिए। तो देखो ए एस और बी क्यू, ए एस के साथ मैं क्या जोड़ू कि कुछ बन जाए, ए एस के साथ डी एस जुड़ेगा तो हमारा ए डी बन जाएगा, और बी क्यू और सी क्यू को जुड़ाऊंगा तो बी सी बन जाएगा, ए पी और बी पी को मिलाऊंगा तो ए बी बन जाएगा, और इन दोनों को जुड़ाऊंगा तो सी डी बन जाएगा। अब इनको ना सीधा करके लिख दो, A P C D equal to A D plus B C. तो क्या हमें यही प्रूफ नहीं करना था? करना था नहीं करना था? ठीक है, बहुत ही इजी क्वेश्चन था, बस आपको ये साइड जैसे लिखनी है ना, और एक ऑरिज मतलब अरेंज करके लिखनी है ताकि सम करने के बाद यही बने, ठीक है। तो ये वीडियो भी आसान थी लेकिन थोड़ी सी ट्रिकी थी ये वाला स्टेप। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन के साथ, तब तक take care of your family, bye bye. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, तो लास्ट अगली वीडियो जरूर देखना।